दोस्तों, मैं अल्पना सरोज, स्वागत है आप सभी का swadisht bhojan में। दोस्तों, आज हम ber ka achar बनाएँगे। ber ka achar banane के लिए दोस्तों हमें चाहिए बेर। तो दोस्तों, यहाँ पे मैं दो के जी बेर ली हूँ। दोस्तों, ये बेर खट्टा वाला है, जैसे कि आप देख सकते हैं। इस रेसिपी में अगर आप बेर खट्टा वाले लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और दोस्तों, ये आप देख सकते हैं थोड़ी सी ग्रीन और थोड़ी सी लाल है, मतलब ये बेर पक गई है बहुत ही अच्छे से। इस तरह की बेर हमें चाहिए। तो दोस्तों, सबसे पहले इसे हम पानी से धो करके अच्छे से साफ़ कर लेंगे, जैसे जो भी धूल मिट्टी वगैरह है वो अच्छे से साफ़ हो जाए। तो इसको हम किसी बड़े बर्तन में डाल देंगे, उसमें पानी डाल के इसको अच्छे से धोएँगे। दोस्तों, अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए तो नीचे दिए लाल रंग की बटन को सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में बेल की घंटी है उसे आप बजाना ना भूलिएगा। तो दोस्तों, बेर को हम अच्छे से रगड़ कर धोएँगे। और दोस्तों, बेर चोट खाई हुई नहीं होनी चाहिए, नहीं तो क्या है ber ka achar जल्दी से ख़राब हो जाएगा। और दोस्तों, इस achar को हम बहुत लंबे समय तक चलाने के लिए इसको बहुत ही अच्छे से बनाएँगे, जैसे कि काफ़ी समय तक ये चले। दोस्तों, ber ka achar बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। साथ ही आप इसे जिस तरीके से बनाएँगे, मतलब इसको बनाने का भी तरीका होता है जिससे जल्दी से ख़राब ना हो। अगर आप जल्दी खाना चाहते हैं तो वैसे भी इसे बना सकते हैं, पर इसे अगर आप लंबे समय तक रखेंगे तो इसे बहुत ही अच्छे से बनाएँगे तो ख़राब नहीं होता है। इसको मैंने धो लिया दोस्तों। अब हम क्या करेंगे, इसे धूप में सुखा लेंगे। इसको हम तीन चार दिन तक अच्छे से सुखाएँगे, जैसे कि इसमें कोई नमी नहीं होनी चाहिए दोस्तों। तो धूप में इसे पतला से हम फैला देंगे। दोस्तों, वैसे तो मैंने achar की बहुत अलग अलग रेसिपी बनाई हूँ, अगर आपने नहीं देखे तो ऊपर दिए आई बटन पर क्लिक करके आप वो रेसिपी देख सकते हैं। तो मैं दोस्तों आपको चार दिन बाद मिलती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, चार दिन के बाद आप देख सकते हैं बेर कितनी अच्छे से सूख गया है। ये देखिए, इसमें नमी भी बिल्कुल नहीं है दोस्तों। इस तरह की बेर हमें चाहिए achar banane के लिए। तो अब हम क्या करेंगे दोस्तों, इसे हम इसके जो गांसे हैं वो तोड़ेंगे, जो डंठल दिख रही है। तो इसे अब हम धूप से बाहर कर लेंगे। अब इसे हम इसकी डंठल को जो है वो तोड़ लेंगे। उसके बाद दोस्तों बेर को थोड़ा सा इस तरह से दबा देंगे, जैसे कि इसमें जो हम मसाले मिलाएँगे इसमें अच्छे से भर जाए और बहुत ही अच्छा टेस्ट आए। तो ये देखिए, गासा इस तरह से तोड़ते जाएँगे इसकी डंठल को, इस तरह से हम इसे थोड़ा सा चीरा लगाते जाएँगे। तो इसी तरह से दोस्तों सारे बेर के गासे तोड़ के और हम इसको फाड़ लेंगे इसी तरह से। तो ये देखिए दोस्तों, इसी तरह से मैंने सारी बेर को तोड़ के इस तरह से तैयार कर लिया है। अब इसे हम बड़े बर्तन में डाल देंगे। तो चलते हैं दोस्तों, अब इसे हम बनाते हैं। तो बनाने के लिए सबसे पहले दोस्तों हम गैस पे रखेंगे कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे पानी। तो यहाँ पे हम दो मग्गा पानी डालेंगे इसमें। दोस्तों पानी को हल्का हमें गुनगुना करना है, तो कर लेते हैं इसे। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने पानी को गुनगुना कर लिया है। पानी को हम बेर में डालेंगे। इससे क्या होगा दोस्तों, बेर में हल्की सी नमी आ जाएगी और जो बेर ज़्यादा टाइट हो गई है वो भी हल्का सा सॉफ्ट हो जाएगा। इसको डाल के ऐसे ही थोड़ी देर के लिए हम छोड़ देंगे। उसके बाद इसे हम पलट देंगे पानी को। तब तक दोस्तों हम मसाला तैयार कर लेते हैं इसका। इसको हम छोड़ देते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करें, कढ़ाई में डालेंगे लाल मिर्च। यहाँ पे मैं थोड़ी सी लाल मिर्च ली हूँ, तीखा थोड़ा ही डालें दोस्तों। इसे हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे।
उसके बाद दोस्तों अब इसमें हम डालेंगे तीन बड़ा चम्मच सौंफ, दो बड़ा चम्मच जीरा, एक कटोरी भर के धनिया सूखा वाला। अब इन सारे मसालों को हम बहुत ही अच्छे से भूनेंगे। दोस्तों ये achar बहुत ही कम मसाले में और बहुत ही चटपटा बन के तैयार होता है। तो ये देखिए दोस्तों मसाला हमारा भून के बहुत ही अच्छे से तैयार हो गया है। अब इसे हम किसी अलग बर्तन में निकाल लेंगे, जैसे कि अच्छे से ठंडा हो जाए। ठंडा होने के बाद इसे हम अच्छे से पीस लेंगे। तो मसाला अच्छे से ठंडा हो गया, इसको हम मिक्सी जार में डाल देंगे और मसाले को हम अच्छे से पीस लेंगे महीन से। उसके बाद दोस्तों कढ़ाई में डालेंगे रिफाइंड का तेल, इसमें डालेंगे पछोरन और एक सूखी लाल मिर्च। तड़का जैसे ही लाल होगा इसमें डालेंगे दो गिलास भर के पानी। उसके बाद दोस्तों अब इसमें डालेंगे गुड़। तो इसे हम ऐसे ही डाल देंगे दोस्तों, आप चाहें तो इसे तोड़ के भी डाल सकते हैं, पर ये गल जाएगा अच्छे से। इसको हम बीच बीच में इसको डुलाते रहेंगे। तो ये देखिए दोस्तों गुड़ कितना ज़्यादा गल गया, थोड़ा सा और बचा है, ये भी गल जाएगा थोड़ी देर में। तो ये देखिए दोस्तों गुड़ अच्छे से गल गया है और आप भी अच्छे से चुनने लगी है। अब इसमें हम बेर डालेंगे जो कि हमने धो कर के रखा है। तो मैंने यहाँ पे सारा बेर का पानी निकाल के दोस्तों रखा था, अब इसे हम डाल देंगे। जब आप इसमें डालें बेर तभी पानी इसका निकाल दें। तो सारा बेर हम कढ़ाई में डाल लेंगे। उसके बाद दोस्तों इसको अच्छे से हम मिलाएंगे। गैस की आंच पूरा हाई करके इसे हम पकाएंगे अब, जब तक दोस्तों ये गाढ़ा ना हो जाए पूरा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं बेर अच्छे से पकने लगी है। बेर में दोस्तों वैसे भी पानी छूटता है, तो पानी आप ये ना सोचे कि अभी पानी कम है और डाल दे, तो वैसा कुछ नहीं, पानी आप कम भी डालेंगे तो चलेगा, पर पानी आप ज़रूर डालना। तो ये देखिए दोस्तों बेर अच्छे से हमारी पक गई है। ये देखिए कितनी अच्छे से पकी है। ये दोस्तों ठंडा होने के बाद और भी सूख जाएगा। तो बस अब इसे हम इतना ही पकाएंगे। गैस की आंच अब हम बंद कर देंगे। इसमें सूखा मसाला हम जो पीसे वो डाल देंगे। इस समय दोस्तों हम डालेंगे आधा चम्मच नमक, पर यहाँ पे मैं नमक आपको नहीं दिखा पाई दोस्तों। आप इसमें आधा चम्मच से कम नमक डालें, नमक इस achar में ज़्यादा नहीं पड़ता है। इन सबको हम अच्छे से मिला देंगे। तो ये रहा दोस्तों ber ka चटपटा achar पूरी तरह से बनके तैयार है। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना।